आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो प्रिय छात्रों, हम आपके लिए इस परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण वेरी इंपॉर्टेंट केमिस्ट्री माने रसायन विज्ञान के क्वेश्चन लेकर के आए हैं, जो हर साल परीक्षा में रिपीट होते रहते हैं। और हम ऐसी का आशा करते हैं आपका जो पेपर होने वाला है इससे मिलते जुलते या जैसे के तैसे प्रश्न आपको पेपर में इस वीडियो से मिल जाएंगे। इससे मिलते जुलते या यही प्रश्न आपको वहाँ पर पेपर में मिल जाएंगे। तो वीडियो आपको ध्यान से देखना है, सुनना है और समझना। समझना इंपॉर्टेंट है। आप समझेंगे तो अलग से कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसका उत्तर भली भांति बना सकते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन इन्होंने पूछा है, एक तत्व के समान होते हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चन लिखने की टाइपिंग की मिस्टेक है। पेपर में ऐसा ही छपा था आपका, तो एक गलत था। इस तरह से होना था, एक तत्व के एक तत्व के समस्थानिक, क्या होना था आपका पेपर में, ऐसा होना था, एक तत्व के समस्थानिक में समान होते हैं। अब एक तत्व पूछा है तो एक तत्व तत्व जानते ही होंगे आप, जैसे कि आपका हाइड्रोजन है, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रुबिडियम है, सीजियम है, फ्रांसियम, इस तरह से आपके तत्व होते हैं। क्लोरीन है, फ्लोरीन है, इस तरह से आपके तत्व होते हैं। तो हम आपको दो समझाते हैं, एक आपका हाइड्रोजन हो गया, एक आपका क्लोरीन हो गया। समझ रहे हैं बात? एक तत्व है, एक तत्व के समस्थानिक, समस्थानिक, सम का मतलब है जिसके प्रोटॉन समान हो। प्रोटॉन यहां पर संख्या लिखते हैं उसे प्रोटॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रोटॉन बोलते हैं। तो इसका जो उत्तर है पहले हम उत्तर बता रहे हैं, फिर आपको और समझाएंगे जब तक आपको उत्तर ध्यान रहेगा। तो एक तत्व के समस्थानिकों में क्या समान होते हैं? ये होते हैं आपके रासायनिक गुण। तो जो हाइड्रोजन है आपका, इसके तीन समस्थानिक होते हैं, वन एच वन जिसे प्रोटियम कहते हैं, वन एच टू जिसको ड्यूटीरियम कहते हैं, वन एच थ्री इसको ट्राइटियम कहते हैं। जब हम इस द्रव्यमान संख्या में से इसको माइनस करते हैं तो बराबर उत्तर शून्य आता है। दो में से एक घटाते हैं तो उत्तर एक आता है, तीन में से एक घटाते हैं तो उत्तर दो आता है। ये हमने जो निकाले हैं ये आपके न्यूट्रॉन होते हैं, तो न्यूट्रॉन अलग अलग हैं। तो यह लिखा न्यूट्रॉनों की संख्या, तो ये तो अलग अलग है, तो, तो ये ऑप्शन आपका गलत है, सिंपल सी बात है। अब यहाँ लिखा है द्रव्यमान संख्या, तो यहाँ पर भी समझो जी ये, ये द्रव्यमान संख्या होती है, ये क्या है, ये सबकी अलग अलग हैं, तो ये भी आपका जो विकल्प था वो गलत था। समान पूछा है, समान पूछा है तो तो जो तत्व के समस्थानिक होते हैं one H one, one H two, one H three, ये समान होते हैं। किस में समान होते हैं? रासायनिक गुणों में समान होते हैं।
अब प्रिय छात्रों, परीक्षा में अगला प्रश्न आपसे पूछेंगे वो कि ये बताओ क्लोरीन के कितने समस्थानिक होते हैं। हाइड्रोजन के तीन होते हैं, तो क्लोरीन के दो समस्थानिक होते हैं, सत्रह क्लोरीन पैंतीस और सत्रह क्लोरीन सैंतीस। सत्रह क्लोरीन पैंतीस, सत्रह क्लोरीन सैंतीस, ये दो समस्थानिक होते हैं क्लोरीन के। क्लोरीन पर परीक्षा में हमेशा प्रश्न आता है, हमेशा प्रश्न आता है, पूछते हैं वो आपसे कि ये बता दो सत्रह क्लोरीन ऋणायन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन को अपन इससे दर्शाते हैं, ई ऋणायन से, ठीक है। तो सत्रह क्लोरीन ऋणायन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन निकालने की एक सिंपल सी विधि है। इसमें से इसमें से नहीं, इसमें वह संख्या जोड़ दो जो ऊपर उन्होंने दिखाई है। यहाँ एक ऋण उन्होंने पूछा है तो सत्रह प्लस एक बराबर अठारह इलेक्ट्रॉन। तो क्लोरीन ऋणायन में अठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो मतलब इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए क्या करते हैं अपन, प्रोटॉन में इलेक्ट्रॉन जोड़ देते हैं, जितने भी इलेक्ट्रॉन हों उस पर, तो उसका उत्तर जो निकल करके सामने आता है वो टोटल इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। अब हम आपका दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। परीक्षा में हमेशा पूछा जाता है इलेक्ट्रॉन के आविष्कारक हैं। तो इलेक्ट्रॉन को हम ई ऋणायन से दर्शाते हैं, ई ऋण से दर्शाते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश होता है, प्रोटॉन पर धन आवेश होता है और न्यूट्रॉन पर जीरो आवेश होता है। ध्यान से सुनना। तो इलेक्ट्रॉन के आविष्कारक हैं। तो इसकी एक ट्रिक है, बहुत सरल ट्रिक है। ये ट्रिक है आपकी ईंट पर नाच, ये आपकी सिंपल सी ट्रिक है। इलेक्ट्रॉन टॉमसन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? थॉमसन ने की थी, और वही परीक्षा में पूछा है। तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉमसन ने की थी। पर प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की थी। नाच माने न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी। ईंट पर नाच, इलेक्ट्रॉन की टॉमसन ने, प्रोटॉन की रदरफोर्ड ने, न्यूट्रॉन की चैडविक ने। तो कितनी ये सरल ट्रिक है। अब एक बात आती है कि सर जो प्रोटॉन है, जो प्रोटॉन है इसको पी से दर्शाते हैं, इस पर धन आवेश होता है। इसकी खोज कई लोग कहते हैं गोल्डस्टीन ने की थी। तो ध्यान दें, ऑप्शन में आपको सिर्फ एक लिखा हुआ मिलेगा, या तो गोल्डस्टीन या फिर रदरफोर्ड। अगर दोनों लिखे मिले तो गोल्डस्टीन आप सही लगाना। वैसे अभी तक ये देखा गया है कि सिर्फ एक लिखा हुआ आता है, या तो गोल्डस्टीन या रदरफोर्ड, ठीक है। तो प्रोटॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने या गोल्डस्टीन ने। वैसे जो गोल्डस्टीन है इन्होंने एनोड किरणों की खोज की थी।
ठीक है, तो अगर प्रोटॉन आ जाए, पूछा जाए तो एक ही ऑप्शन मिलेगा, या तो गोल्डस्टीन या रदरफोर्ड, और बाकी आपने समझ ली। आपका अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में हीलियम को रखा गया है। आवर्त सारणी क्या होती है? आवर्त सारणी इस तरीके से होती है, इन्हें ग्रुप बोलते हैं अपन, क्या बोलते हैं? ग्रुप। और ऐसे होते हैं इन्हें आवर्त बोलते हैं। तो यहाँ पर देखो जो अठारहवां समूह है, जो अठारहवां समूह है, यहाँ पर आवर्त सारणी देखना, यहाँ हीलियम लिखा हुआ है। तो अठारहवां समूह है, इसको कई नामों से पुकारते हैं। एक तो पुकारते हैं अक्रिय समूह, क्योंकि क्रिया कम करती हैं। एक पुकारते हैं शून्य समूह से, अक्रिय समूह या शून्य समूह। तो जो हीलियम है अठारहवें समूह की है, ये भी परीक्षा में प्रश्न पूछ सकते हैं, वो पूछेंगे अगली बार कि हीलियम बता दो किस समूह में रखा गया है, तो बोल देना अठारहवें समूह में। इसके अन्य नाम क्या है? अक्रिय समूह और शून्य समूह। तो आपका उत्तर क्या सही बन जाता है? शून्य समूह। इसको तीन प्रकार से वो घुमाते हैं। अब हो सकता है वो लिख के दे दें अक्रिय गैस, या लिख दें अठारहवां समूह, पंद्रहवां समूह, ऐसे लिख सकते हैं। तो अठारहवें समूह में है हीलियम आपकी, ठीक है। और जो हीलियम है, हीलियम का परमाणु क्रमांक भी पूछ सकते हैं। हीलियम का परमाणु क्रमांक है आपका दो। बस इतने ही इससे प्रश्न बनते हैं हीलियम से। अगला क्वेश्चन है, किसका आकार सबसे बड़ा है? किसका आकार सबसे बड़ा है? तो यहाँ पर एक क्वेश्चन की मिस्टेक है, इस तरह से प्रश्न होना था आपका। ये आपका एल्यूमिनियम हो गया है, ये आपका एल्यूमिनियम एक धनायन, ये एल्यूमिनियम आपका टू धनायन और एक एल्यूमिनियम आपका थ्री धनायन। ठीक है, बहुत सरल है। इसको कैसे समझते हैं अपन किसका आकार बड़ा है? तो जो एल्यूमिनियम है इसका आकार इस प्रकार से होता है आपका। इसमें तेरह है प्रोटॉन होते हैं और तेरह इलेक्ट्रॉन होते हैं जिनको ये आकर्षित करता है। माने जो इलेक्ट्रॉन हैं, जो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये इस तरीके से आकर्षित होते हैं, माने इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा में होते हैं। यहाँ जो तेरह प्रोटॉन है वो बाहरी कक्षा में घूम रहे इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करते हैं। कौन? प्रोटॉन। इसको थोड़ा सा और समझो, यहाँ थोड़ी गलती हमने बोल दी है। तो जो यहाँ पर देखो जो तेरह है प्रोटॉन है, तेरह प्रोटॉन हैं और जो इलेक्ट्रॉन होते हैं बाहरी कक्षाओं में सब मिलाकर के तेरह होते हैं, तो इनको ये आकर्षित करता है प्रोटॉन। इसकी बात कर रहे हैं। अब जैसे ही हम इसका डायग्राम बनाते हैं, इसका जो डायग्राम बनता है उसको भी अपन समझते हैं कैसे बनता है, वो देखते हैं अपन।
इसका जब हम एल्यूमिनियम टू धनायन का डायग्राम बनाते हैं, टू धनायन नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ इतना धनायन है, तो जो तेरह प्रोटॉन है, तेरह प्रोटॉन है, ये सिर्फ बारह इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करते हैं। कैसे, क्या बोला था हमने, यहाँ एल्यूमिनियम का जो परमाणु क्रमांक है वो तेरह होता है। कितना होता है, तेरह। जब यहाँ इलेक्ट्रॉन हो तो जोड़ते हैं और धन हो तो घटाते हैं। तेरह में से एक माइनस होगा, धन हो तो घटाते हैं, तेरह में से एक गए तो बारह, तो बारह इलेक्ट्रॉन बचे। अगर यहाँ ऋण हो तो जोड़ते हैं और धन हो तो घटाते हैं, ध्यान रखना। तो जो एल्यूमिनियम आपका एल्यूमिनियम आपका धनायन है, तेरह में से एक गए, एक एक धनायन गया तो बारह। अब बताओ तेरह प्रोटॉन है, बारह इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे तो आकार छोटा हो जाएगा। इसी प्रकार जब हम इस पर विचार करते हैं एल्यूमिनियम टू धनायन, माने यहाँ तेरह हैं, तेरह में से दो गए तो ग्यारह है, माने अब तेरह जो प्रोटॉन हैं वो ग्यारह को आकर्षित करते हैं। इसकी बात करते हैं इसकी बात करते हैं तो जो एल्यूमिनियम तीन धनायन है, तीन धनायन है और तेरह इसका परमाणु क्रमांक है, तेरह में से तीन गए, तेरह में से जब हम तीन घटाते हैं तो उत्तर आता है दस। माने जो तेरह प्रोटॉन है, जो तेरह प्रोटॉन है ये क्या करते हैं, ये दस इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करते हैं, तो आकार और छोटा हो जाता है। लेकिन यहाँ पर अपन ने देखा तेरह इसका परमाणु क्रमांक है तो तेरह ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। जितने प्रोटॉन हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं किसी भी तत्व के, अगर उस पर धन या फिर ऋण ना लिखा हो तो जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो बराबर प्रोटॉन है बराबर इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करते हैं तो पास में नहीं आते, वो खींचता है नहीं आते हैं। तो इसलिए इसका जो उत्तर है आपका, इसका जो उत्तर है आपका ए है, एल्यूमिनियम। पहला वाला उत्तर सही है आपका, इसका आकार बाकी तत्वों से सबसे बड़ा है। ऐसा कोई प्रश्न बाद में आता है तो आप समझ जाना, ऐसे इसको करते हैं। अगला प्रश्न है वह बंध जो इलेक्ट्रॉन के साझे से बनता है। साझे, तो उत्तर आपके सामने है साझे, तो साझे से कौन बनता है, सह संयोजक बंध। ठीक है, अब पूछेंगे भाई ये बताओ कि इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से कौन सा बंध बनता है, स्थानांतरण से कौन सा बंध बनता है, तब आपका उत्तर हो जाएगा आयनिक बंध। इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से होता है आयनिक बंध।
अगला प्रश्न है, अभी देखो अपन इस पर बात कर रहे थे कि क्लोरीन आयन में, क्लोरीन आयन में माने क्लोरीन आयन में कितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। तो क्लोरीन का परमाणु क्रमांक आपका सत्रह है। हमने बोला था कि ऋण हो तो जोड़ देना, तो सत्रह प्लस एक बराबर अठारह, तो अठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर धन हो तो घटाते हैं और ऋण हो तो जोड़ते हैं इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, सिंपल सी बात है। अगला प्रश्न है, कोलतार का उपयोग सामान्यतः होता है। तो कोलतार जो है उसका सामान्यतः उपयोग क्या में करते हैं? ईंधन के रूप में करते हैं कोलतार का उपयोग। अगला प्रश्न है, पेट्रोलियम को कहा जाता है, पेट्रोलियम को काला सोना कहा जाता है। अगला प्रश्न है, शुद्ध जल पी एच होता है, शुद्ध जल के पी एच का मान होता है, जो शुद्ध जल होता है उसका पी एच मान होता है। तो जो शुद्ध जल होता है तो ना तो वो देखो खट्टा होता है ना मीठा होता है, स्वादहीन होता है। तो इसका उत्तर है आपका सात, इसका उत्तर है आपका सात। ठीक है, शुद्ध जल की पी एच का मान होता है सात। यह जो प्रश्न है इंपॉर्टेंट है, इसको समझो। साम्य अवस्था पर नाइट्रोजन हाइड्रोजन क्रिया करके अमोनिया बनाते हैं और बाईस किलो कैलोरी ऊर्जा निकलती है, अमोनिया बनती है। इस तरह का प्रश्न परीक्षा में आए तो उत्तर कैसे निकालते हैं तो समझो, समझो बहुत सरल है। तो यहाँ देखो नाइट्रोजन का एक अणु है और हाइड्रोजन के तीन अणु हैं, टोटल हो गए आपके चार। चार मिलकर के क्या बना रहे हैं? सिर्फ दो अणु बना रहे हैं। जब कभी ये तीर है आपके सामने दिख रहा है, जब कभी तीर के पहले, जब कभी तीर के पहले कोई भी तत्व हो जाना है और जाना से आपके बन रहे हैं कम, तो ऐसा कब होता है? जब हम दाब बढ़ाते हैं, जब हम दाब बढ़ाते हैं, दाब बढ़ाते हैं तब ऐसा होता है। ठीक है, तो अमोनिया का निर्माण कब होगा? जब हम दाब बढ़ाते हैं। ठीक है, इस तरह से समीकरण आ जाए, कितना भी कठिन समीकरण हो देख लेना। जब इधर अणु ज्यादा हैं, इधर अणु कम बन रहे हैं, तो ऐसे प्रश्न का उत्तर होगा हमेशा दाब बढ़ाने पर। बहुत हमने सरल करके बताया आपको। अगला प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है, जिसको हम सामान्य भाषा में पी ओ पी कहते हैं। क्या कहते हैं? पी ओ पी कहते हैं या प्लास्टर कहते हैं। जब आ, प्लास्टर कहते हैं, जब हड्डी किसी की टूट जाती है तो प्लास्टर चढ़ाते हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है आपका ये C A S O four, एक गलत हो गया यहाँ पर, C A S O four एक बटे दो एच टू ओ।
ठीक है, तो ये आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र है और फ्रांस की राजधानी पेरिस से सबसे पहले ये खोजा गया था, इसलिए इसका नाम प्लास्टर ऑफ पेरिस पड़ा। और टूटी हुई हड्डियों के प्लास्टर में इसका उपयोग करते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का। इसको बनाते किससे हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस को? जिप्सम से बनाते। किससे बनाते हैं? जिप्सम से बनाते हैं। अगला प्रश्न है, सामान्य तौर पर कौन सा धातु द्रव है? सामान्य ताप पर कौन सा धा, यहाँ दो शब्द हैं, धातु और द्रव। अभी तक आपने क्या समझा है कि जितनी भी धातुएं होती हैं वो सामान्यतः ठोस होती हैं। आपने अंतर में पढ़ा होगा, धातुएं ठोस होती हैं, लेकिन लेकिन मरकरी को छोड़ करके, ठीक है। तो कौन सा धातु द्रव है? मरकरी। मरकरी का संकेत है आपका एच जी, इसको अपन पारा भी कहते हैं, ध्यान रखें, तीन नाम इसके। अब परीक्षा में वो आपसे क्या पूछेंगे पूछेंगे वो देख लो, परीक्षा में क्या पूछेंगे आपसे। अब अगली बार आ सकता है कौन सा अधातु द्रव है, ऐसा पूछेंगे आपसे, कौन सा अधातु द्रव। अभी धातु लिखा था, अब अधातु लिख करके आपसे पूछा जाएगा, क्योंकि प्रश्न ऐसे ही घुमाते हैं अधातु। तो अधातु पूछा जाए तब उत्तर ब्रोमीन लगाना, अधातु पूछा जाए तो उत्तर ब्रोमीन लगाना, और धातु पूछा जाए तो मरकरी उत्तर सही करना। दो तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, किसी अयस्क को, आपको दिख रहा है, साफ दिख रहा है, किसी अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में उच्च ताप पर गर्म करना कहलाता है। अयस्क, अयस्क क्या होते हैं? वह खनिज जिससे कम खर्च पर धातु बनाते हैं, अयस्क कहते हैं। तो अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में उच्च ताप पर गर्म करना, तो यहां पर देखो अनुपस्थिति, अनुपस्थिति माने निस्तापन, इसका उत्तर है आपका निस्तापन। अगर ऐसा आ जाए वायु की उपस्थिति में गर्म करना क्या कहलाता, तब उसे बोलेंगे भर्जन। क्या बोलेंगे? भर्जन। लेकिन यहां वायु की अनुपस्थिति पूछी है आपसे, तो उसका उत्तर बनेगा आपका निस्तापन। अगला प्रश्न है आपका, प्राकृतिक रूप से प्राप्त बहुलक जोड़ी है। बहुलक क्या होते हैं? ये जो पन्नियां हैं, पॉलीथीन हैं, ये सब बहुलक हैं, ठीक है। मोबाइल के कवर हैं, प्लास्टिक आपको दिख रही है, सब बहुलक हैं। लेकिन पूछ रहा है प्राकृतिक रूप से, माना जिसे मनुष्यों ने नहीं बनाया, ऐसी प्लास्टिक बताओ।
तो इसका उत्तर है आपका स्टार्च व सेल्यूलोज। स्टार्च व सेल्यूलोज प्राकृतिक रूप से बहुलक है, प्राकृतिक रूप से प्राप्त बहुलक है स्टार्च व सेल्यूलोज। अब पूछेंगे कृत्रिम रूप से, कृत्रिम रूप से तो सुन लो ध्यान से, कृत्रिम रूप से पूछा जाए तो नायलॉन उत्तर एक सही है आपका, कृत्रिम रूप से ये वाला नायलॉन भी सही है, और P V C polyvinyl chloride जो पाइप होते हैं, पाइप होते हैं वो पी वी सी वाले होते हैं। तो कृत्रिम कौन कौन से होते हैं? नायलॉन और पी वी सी। प्रोटीन है वो भी प्राकृतिक है, समझ रहा है बात। तो इस तरीके से वो प्रश्न आपसे घुमाते हैं। तो प्राकृतिक रूप से प्राप्त बहुलक कौन कौन से होते हैं? स्टार्च व सेल्यूलोज। अगला प्रश्न है आपका S C double O H माना फार्मिक अम्ल का I U P A C नाम है। इसका उत्तर है आपका मेथेनोइक अम्ल। उत्तर कैसे बनाते हैं समझो। परीक्षा में अब वो घुमाएंगे, अगली परीक्षा में इसको ही घुमाएंगे आपको। यहाँ एक कार्बन है, एक कार्बन है, एक कार्बन है, इसको मेथेन बोलते हैं, आप समझते ही होंगे। तो एक कार्बन है तो मेथेनोइक। अगर दो कार्बन होते बच्चे, दो को एथेन बोलते हैं तो एथेनोइक अम्ल, तीन को प्रोपेन बोलते हैं तो इस आपका उत्तर बनता प्रोपेनोइक अम्ल। तो इस कार्बन पर आपको ध्यान देना, इस कार्बन पर आपको ध्यान देना, कितने कार्बन यहाँ पर लिखे हुए हैं। एक लिखा हुआ है तो मेथेनोइक, दो हैं तो एथेनोइक होता, ठीक है। चलो और ध्यान दो, ऐसा लिखा है सी डबल ओ एच, इसको ओ इक कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? ओ इक। ये भी समझना आपको, ये बायोलॉजी के क्वेश्चन है, हम अगले वीडियो में आपको समझाने वाले हैं बेहतरीन तरीके से। आप वीडियो एक दो बार देखें, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में उत्तर आ जाएंगे। और यही आप क्वेश्चन हमारे समझो, बहुत अच्छे अंक आपके आ जाएंगे, आप अच्छे नंबरों से पास भी हो जाएंगे। और वीडियो को लाइक करो और चैनल जो छात्र नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।